ओम सिरी गनेश आये नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मेश रासी वालू हो जाओ तयार तो कि अब आपको रिद्धी शिद्धी के दाता भगवान श्री गनेश और धनकी देवी मालक्षमी के अशिर वस्ती पांच जुल पांच जुलाई से ग्यारा जुलाई यानेके इन शात दिनों में भगवान गनेश और मालक्षमी के अशिर वस्ती इन शात दिनों में गज केसरी योग, महलक्षमी योग, धन लक्षमी प्राप्ती योग, दो राज योग और एक धन योग बन चुका हैं जिससे कि यह समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला है धन प्राप्ती का समय रहेगा भाग्या उदय का समय रहेगा सोई हुई किस्मत आपकी जागने वाली है ऐसा समय रहेगा यू कहीं अब तक का आपके लिए सबसे लाबदायक समय रहेगा पांच जुलाई से ग्यारा कि आपको इन साथ दिनों में प्राप्ति होने वाली हैं जिससे आपका जीवन बदल जाएगा जा दोस्तों में बड़ी खुसकबरियां कौन-कौनची हैं इस वीडियो में आपको वही बताने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से अंतर तक दूरा देखें बिलकुल भी वीडियो को मिस ना करें क्योंकि यह वीडियो आपकी राशी वालों के लिए भहुती महत पपोर रहने वाले हैं पांद दोस्तों इस वीडियो में आपको 5 जुलाई से 11 जुलाई तक का शंपॉन शटीक रासिफल बताने वाले हैं जा दोस्तों वीडियो का अगे शुरू करें, सबसे पलाब से रिक्वेस्ट करते हैं, भगवान श्री गनेश और मालक्षमी के सच्च वक्त वीडियो को लाइक करें, और सच्चे दिल से कमेंट स्पोक्स में जैस श्री गनेश जैमालक्षमी अवर्श लिखें, जैसे भगव यह समय आर्थिक पक्ष पहले से अधिक शक्षम और मजबूत इस्तिती में रहेगा, कुछ समय से चल रही चिंताओं से अब आपको राहत मिलेगी, परिवार के लोगों की हर छोटी मोटी जरूरते पूरी करने में आपको आनन्द आएगा, अचानक ही किसी पुराने मित्र या परिचित से मुलकात खुसी आपको प्रदान करेगी, दोस्तो साति सात यह समय भग्य उन्नती के सुब अफशर बन रहे हैं, जो काम पिछले काफी समय से रुका हुआ या फिर अठका हुआ था, उसके अब पूरा होने का समय आ गया है, कुछ विरोधी हावी होंगे, प द्यार्तियों की पिर्तियोगी परिक्षाओं का परिणाम उनके पक्ष में आएगा आवश्चकता है, तो सिर्फ पहले से जादा मेहनत करने की किसी रिष्टेदार या मित्र द्वारा कोई महत्पपूर्ण सूचना भी आपको मिल सकती है, जो आपके लिए लाबदायक पून और राहत मिलेगी बड़े बुजर्गों के आशिरवाद, वे किरपा से घर में खुसनुमा वातावरन रहेगा, आप अपनी किसी कमजोरी पर विजे पाने के लिए भी प्रत्न सील रहेंगे, दोस्तों साति सात, पिछले काफी समय से जो काम आपके रुके हुए या फिर अठके हुए थे, वे अब आपके अल्प पिर्यास से ही पूरे होने की संभवना है, किसी रिष्टेदार से संबंदित, कोई समचा सुनने को आपको मिल सकता है, भाईयों से बटवारे, संबंदित, विवाद का निप्टारा, आपसी सहमती, वे किसी की माद्यमता से आ भूस्यारी से अधिकतर काम निप्टाने में यह समय सक्षम रहेंगे, दोस्तों साथि साथ यह समय कुछ लोग आपकी आलोचनावे निंदा कर सकते हैं, ऐसी नकारात्मक प्रवर्ति के लोगों से दूरी आपको बना कर रखने की आवश सकता है, खर्चों की अधित्ता रह दोस्तों यह समय आप अपने क्रोध वे आवेश को काबू में रखना आपके लिए आवश्क हैं, कई बार जल्दबाजी वे अति उत्सा में बनाया हुआ खेली भी बिगड़ सकता है, जिसकी वज़े से परिवारिक शुक्षांती भी प्रभावित हो सकती हैं, संतान का जि क्योंकि कोई आपको भवनात्मक रूप से बेवकूप भी बना सकता है, व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग बन रहे हैं, इसलिए अपने खर्चों पर आपको नियंतन रखने की आवशक्ता है, भूमी वैवाहन संबंदी रण लेने से पहले आपको किसी की सल आवश्य लेनी चाहिए, यह आपके लिए अच्छा रहेगा, साथि साथ दोस्तों यह समय विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई पर अधिक ध्यान देने की आवशक्ता है, साथ ही फिजूल खर्चों में भी आप कटोती करें, क्रोध वै उत्तेजना पर आपको जरूर न दारता जैसी कमजोरी पर विजय प्राप्त करना आपके लिए अति आवशक है, क्योंकि इसकी वज़े से कुछ लोग आपका फायदा भी उठा लेते हैं, सोशल मीडिया और व्यर्थ के मित्रों से आप दूरी बना कर रखें, आपके लिए अच्छा रहेगा, दोस्तों बात अगर आपके लव लाइफ की करें, तो यह समय परिवारिक वातावरण सुखद रहेगा, प्रेम प्रसंग में पढ़कर अपने केरियर के साथ कोई समझोता आप ना करें, दोस्तों साति साथ यह समय पती-पतनी के आपसी तालमेल और समाजस में कुछ कमी रह सकती हैं, इसलिए कुछ समय परिवार के साथ बैठ कर समय व्यतित करना माहुल को बहुती शामान ने बना देगा, दोस्तों साति साथ पती-पतनी के मध्धें, यदि कोई विवाद चल रहा है, तो उसका अब हल निकलेगा, तथा घर का वातावरण खुसनुमा हो जाएगा, प्रेम प्रसंग में पढ़कर, अपने केरियर वे अध्यन के साथ समझोता आप ना करें, परिवार में आपसी प्रेम बना रहेगा, किसी बच्चे की किलकारी, सम्बंदित, सुब सूचना मिलने से, परिवार में यह समय खुसनुमा वातावरण रहेगा, और परिवार प्रसंदता पूर्ण रहेगा, दोस्तो बात अगर आपके वेवसाय और केरियर की करें, तो यह समय वेपार, वे कामकाज में कुछ थोसवे महत्पपूर्ण आप निरने लेंगे, जो कि आपके लिए बहुत अधिक फायदेबंद सावित होंगे, आर्थिक इस्तितियां पहले से अधिक मजबूत होंगी, नौकरी में किसी प्रकार की गलती होने से अधिकारियों के शमक्ष जबाब देही आपको करनी पड़ सकती है, दोस्तो साथी साथ, कारोबार में कड़ी महनत और परिश्रम की आपको आवशकता है, कार्रे विस्तार संबंदी, योजनाएं, कार्रे रूप में पढ़नित होंगी, एक बार उस योजना का उन्हें परिक्षण आप जरूर करें, नौकरी में हलकी फुलकी परिसानी आएंगी, परन्तु आप अपनी बुद्धी मता वे विवेक से सभी परिसानियों का हल बहुती सांति पूर्ण धंग से निकाल लेंगे, साथी साथ क कारे छेतर में विस्तार के लिए कुछ योजनाओं पर विचार होगा, यह समय मार्केटिंग संबंदी कारों पर अधिक आपको ध्यान देने की आवश्यक्ता है, इसी बड़े अधिकारी या राजनितिग से आपकी मुलाकात बहुत फायदेबंद साबित होगी, नोकरी पे काफी समय से चल रही थी, उसके क्रिया निवन्त करने का समय आ गया है, सेल टेक्स, जी अश्टी, आदी से जुड़े काम आप जल्द ही पूरा कर लेंगे, तो आपके लिए अच्छा रहेगा, प्रैवेट नोकरी में लक्षे को प्राप्त करने का आपके उपर समय दबाब भी रहेगा, दोस्तो साथ साथ यह समय कामकाज को पूरी गंभीरता और संजिदगी से आप अंजाम दें, अन्यथा आपका ओडर भी कैंसिल हो सकता है, और पैसे भी फस सकते हैं, सरकारी नोकरी में किसी प्रकार की उल्जने उत्पन हो सकती हैं, इसलिए व्यर्थ किसी के क काम में हस्त छेप आप ना करें, दोस्तो साथ साथ व्यपार में कोई भी नया निवेश करने से पहले उसकी अच्छी तरह से जाच पड़ताल आप अवश्य करें, किसी की चिकनी चुपड़ी बातों में आकर आप अपना अहित कर बैठेंगे, नोकरी में छोटी मोटी समस् परन्तु बॉस और वरिष्ट अधिकारियों का सयोग आपको तानाव मुक्त रखेगा, दोस्तो नोकरी पेसा लोगों के लिए यह समय मिला जुला रहने वाला है, दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें, तो यह समय शाररिक कमजोरी तथा हर्डियों में दर्द जैस समस्याएं रह सकती हैं, वर्तमान महौल से अपना आपको बचाव रखने की आवश्चकता है, स्वास्थ आपका ठीक रहेगा, परन्तु खान पान तता दिन्चरिया को विवस्थित रखना आपके लिए अति आवश्चक है, साति सात वायू विकार वे पेट से सम्मंदित दिक्कतें रह सकती हैं, जादा गरिष्ट और तेलिये भोजन खाने से आप परेज करें, किसी भी प्रकार की बुरी आदत वे बुरी संगती से आप दूर रहें, इसी वज़े से आपका इम्मिन सिस्टम भी कमजूर हो सकता है, दोस्तों अपने स्वास्थ को और भी चारे हीगा!